दोस्तों जब विमेंस प्रिकेट की बात होती है, खास कर मौजूदा समय में तो एलिसा पैरी और स्मृती मंधाना से अधिक शालीन कोई नहीं हो सकती। रॉयल चैलेजर्स बैंगलो ने जब दिली के अरुन जेतली स्टेडियम में खेले गए विमेंस प्रीमियर लीग के एलिमिनेटर मुकाबले में मुंबई इंडियन्स को पाच रन से हरा कर यादगार जीत दर्ज की तो ये दोनों खिलारी बेहत खुश थी। 135 रन से नीचे किसको को डिफेंट करने उतरी RCB मैच में ज़्यादातर समय बैकफूट पर ही थी। हाला कि उन्होंने हार नहीं मानी। मंधाना की शांदार कप्तानी और पैरी की कभी ना हार मानने वाली जीत ने बैंगलो को फाइनल का टिकट दिला गया। मुंबई के खिलाफ रोमान्चक जीत के बाद मंधाना और पैरी काफी भावुख हो गई और वे अपनी भावनाव पर काबू नहीं रख सकी। मुंबई को मात देने के बाद मंधाना की आखे नम हो गई और उनकी आखों से खुशी के आसू निकलने लगे। इसके बाद पैरी जिन्होंने बल्ले और गेंड दोनों से मुकाबले में महत्वपुन भूमिका निभाए। इस पल का जशन मनाने के लिए उन्हें कसकर गले लगा लिया और दोनोंने बेहत शांदार तरीके से इस जीत का जशन मनाया। पहली बार फाइनल में पहुँचने के बाद RCB ने मैदान से लेकर ड्रेसिंग रूम तक इस जीत का ज़ोरदार जशन मनाया। सोशल मीडिया पर पैरी और मंधाना का जशन काफी वाइरल हो रहा है।